madhya pradesh के राज्यपाल और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता रहे lalji tandon का आज निधन हो गया है। मंगलवार सुबह उनके बेटे आशुतोष ने इस बात की पुष्टि की। आपको बता दें कि lalji tandon कई दिनों से बीमार थे, अस्पताल में भर्ती थे। यही कारण था कि madhya pradesh के राज्यपाल का कार्यभार आनंदीबेन पटेल को सौंप दिया गया था। अब उनके निधन के बाद कई बड़े नेता उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं। lalji tandon के निधन के बाद यूपी में तीन दिन का राजकीय शोक घोषित किया गया है। बारह अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को जन्मे lalji tandon का आर एस एस से भी बहुत लंबा रिश्ता बताया जाता है। इतना ही नहीं, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के भी वो बेहद खास माने जाते थे। अटल बिहारी वाजपेयी के लखनऊ से जाने के बाद उनकी राजनीतिक विरासत को सांसद के तौर पर lalji tandon ने ही आगे बढ़ाया। इतना ही नहीं, कहा यह भी जाता है कि अटल बिहारी वाजपेयी और lalji tandon करीब पचास साल तक एक दूसरे के साथी रहे। आज lalji tandon को श्रद्धांजलि देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस बात का उल्लेख किया। प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा कि प्रिय अटल जी के साथ उनका लंबा और करीबी संबंध रहा है। दुख की इस घड़ी में श्री टंडन के परिवार और शुभचिंतकों को मेरी संवेदनाएं। अगर बात lalji tandon के राजनीतिक सफर की की जाए तो उन्होंने लखनऊ में सभासद के तौर पर अपनी राजनीति की शुरुआत की थी। इसके बाद उन्होंने देश की संसद भवन से लेकर राजभवन का लंबा सफर तय किया। lalji tandon को संवैधानिक मामलों का बेहद अच्छा जानकार भी माना जाता है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी और बीएसपी सरकार के सूत्रधार रहे टंडन को बीएसपी सुप्रीमो मायावती अपना भाई मानती थी। मायावती हर साल रक्षाबंधन पर उन्हें राखी भी बांधती थी। मायावती की lalji tandon को राखी बांधने की तस्वीरें अखबारों में खूब सुर्खियां बटोरती थी। lalji tandon B J P B S P सरकार में मंत्री भी रहे थे। अब फिलहाल lalji tandon की इस राजनीतिक विरासत को उनके बेटे आशुतोष टंडन ने संभाला हुआ है। वो उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार में नगर विकास, शहरी समग्र विकास, नागरिक रोजगार एवं गरीब उन्मूलन मंत्री हैं। आज हमारे बीच बेहद सामान्य जीवन शैली जीने वाला ये नेता नहीं रहा, जिसकी कमी राजनीति के बड़े से बड़े दिग्गज को आज खल रही है।
लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।